रामायण चौपाई चौपाई एक मंगल भवन अमंगल हारी drubahu su dasarath अजर बिहारी। भावार्थ, जो मंगल करने वाले और अमंगल हो दूर करने वाले हैं, वो दशरथ नंदन श्री राम है, वो मुझ पर अपनी कृपा करे। चौपाई दो होही सोड़ जो राम रची राखा, को करी तर्क बढ़ावे साखा। भावार्थ, जो भगवान श्री राम ने पहले से ही रच रखा है वही होगा। तर्क करने से व्यर्थ ही बात बढ़ेगी और हमारे कुछ करने से वो बदल नहीं सकता। चौपाई तीन हो धीरज धर्म मित्र अरु नारी आपद काल परिखिय ही चारी। भावार्थ, बुरे समय में ये चार चीजें हमेशा परखी जाती है, धैर्य, मित्र, पत्नी और धर्म। चौपाई चार जेहि के जेहि पर सत्य सनेहु सो तेहि मिले न कछु संदेहु। भावार्थ, सत्य को कोई छिपा नहीं सकता, सत्य का सूर्य उदय जरूर होता है। चौपाई पाँच हो जौकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। भावार्थ, जिसकी जैसी प्रभु के लिए भावना होती है प्रभु उन्हें उसी रूप में दिखाई देते हैं। चौपाई छह रघुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाए पर वचन न जाए। भावार्थ, रघुकुल परंपरा में हमेशा वचनों को प्राणों से ज्यादा महत्व दिया गया है। चौपाई सात हरि अनंत हरि कथा अनंता कही सुनही बहुविधि सब संता। भावार्थ, प्रभु श्री राम अनंत हैं, उनका कोई पार नहीं पा सकता और उनकी कीर्ति भी अपरंपार है, इसका कोई अंत नहीं है। बहुत सारे संतों ने प्रभु की कीर्ति का अलग अलग वर्णन किया है। चौपाई आठ बिंदु गुरुपद पदुम परागा सुरुचि सुबास सरस अनुरागा अम मुरिमय चूरन चारु समन सकल भव रुज परिवारु। भावार्थ, मैं गुरु महाराज के चरण कमलों की रज की वंदना करता हूँ, जो सुरुचि, सुंदर स्वाद, सुगंध तथा अनुराग रूपी रस से पूर्ण है। वो अमर मूल संजीवनी जड़ी का सुंदर चूर्ण है, जो समस्त पारिवारिक मोह रूपी महान रोगों का नाश करने वाला है। चौपाई नौ जा पर कृपा राम की हुई, ता पर कृपा करही सब कोई। जिनके कपट दम्भ नहीं माया, तिनके हृदय बसहु रघुराया। भावार्थ, जिन पर राम की कृपा होती है उन्हें कोई सांसारिक दुहक छू तक नहीं सकता। परमात्मा जिस पर कृपा करते हैं उस पर तो सभी की कृपा अपने आप होने लगती है, और जिनके अंदर कपट, पाखंड और माया नहीं होती उन्हीं के हृदय में रघुपति बसते हैं, अर्थात उन्हीं पर प्रभु की कृपा होती है। चौपाई दस श्री गुरपद नख मणि गण ज्योति सुमिरत दिव्य दृष्टि हिया होती दलन मोह तम सो सप्रकासु बड़े भाग उर आवट जासु। भावार्थ, श्री गुरु महाराज के चरण नखों की ज्योति मणियों के प्रकाश के समान है।
जिसके स्मरण करते ही हृदय में दिव्य दृष्टि उत्पन्न हो जाती है, वो प्रकाश अज्ञान रूपी अंधकार का नाश करने वाला है। वो जिसके हृदय में आ जाता है उसके बड़े भाग्य हैं। चौपाई ग्यारह कहु तात अस मोर प्रणामा। सब प्रकार प्रभु पूरन कामा दीन दयाल बिरिदु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। भावार्थ, माता सीता हनुमान से, हे तात, मेरा प्रणाम निवेदन करना और इस प्रकार कहना, हे प्रभु, यद्यपि आप सब प्रकार से पूर्ण काम हैं, आपको किसी प्रकार की कामना नहीं है, तथापि दीन दुखियों पर दया करना आपका स्वभाव है और मैं दीन हूँ, अतः उस स्वभाव को याद करके हे नाथ, मेरे भारी संकट को दूर कीजिए। चौपाई बारह आगे कह मृदु बचन बनाई, पाछे अनहित मन कुटिलाई जाकर चित अही गति संभाई। अस कुमित्र परिहरे ही भलाई। भावार्थ, जो सामने तो बना बनाकर कोमल वचन कहता है और पीठ पीछे बुराई करता है तथा मन में कुटिलता रखता है, हे भाई, इस तरह जिसका मन सांप की चाल के समान टेढ़ा है, ऐसे कुमित्र को तो त्यागने में ही भलाई है। चौपाई तेरह जासु नाम जप सुनहु भवानी, भव बंधन का ही नर ज्ञानी तासु दूत की बंध तरु आवा, प्रभु कारज लगी कपिही बधावा। भावार्थ, शिवजी कहते हैं, हे भवानी सुनो, जिनका नाम जप कर ज्ञानी मनुष्य संसार रूपी जन्म मरण के बंधन को काट डालते हैं, क्या उनका दूत किसी बंधन में बंध सकता है? लेकिन प्रभु के कार्य के लिए हनुमान जी ने स्वयं को शत्रु के हाथ से बंधवा लिया। चौपाई चौदह हरि हर जस राकेश राहु से, पर अकाज भट सहस बाहु से, जे पर दोष लखी सहसाखी, परहित घृत जिन्ह के मन मार्खी। भावार्थ, जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान है, अर्थात जहाँ कहीं भगवान विष्णु या शंकर के यश का वर्णन होता है, उसी में वे बाधा देते हैं और दूसरों की बुराई करने सहस्रबाहु के समान वीर हैं, जो दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मन मक्खी के समान है, अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानि करके भी बिगाड़ देते हैं। चौपाई पंद्रह तेज कृसानु रोष महिषेसा, अधर अवगुण धन धनी धनेसा, उदय के समहित सबही के, कुंभकर्ण सम सोवत नीके। भावार्थ, जो तेज दूसरों को जलाने वाले ताप में अग्नि और क्रोध में यमराज के समान हैं, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी हैं, जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु पुच्छल तारे के समान है और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। चौपाई सोलह पर अकाजू लगी तनु परिहरही, जिमी हिम उपल कृषि दली गरही बंधु खल जसेश सरोषा, सहस बदन बर्नड़ पर दोषा। भावार्थ, जैसे ओले खेती का नाश करके आप भी गल जाते हैं, वैसे ही वे दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेषजी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। चौपाई सत्रह भल अनल निज निज करतूती लहत सुजस अपलोक विभूति सुधा सुधाकर सुरसरी साधु गरल अनल कलिमल सरी ब्याधु गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जेही भाव नीक तेही सोई। भावार्थ, भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगाजी और साधु एवं विष, अग्नि, कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध, गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। चौपाई अठारह मृदुल मनोहर सुंदर गाता, सहत दुसह बन आतप बाता की तुम तीनी देवमाह को नर नारायण की तुम दो। भावार्थ, मन को हरण करने वाले आपके सुंदर कोमल अंग हैं और आप वन के दुस्सह धूप और वायु को सह रहे हैं। क्या आप ब्रह्मा, विष्णु, महेश इन तीन देवताओं में से कोई हैं या आप दोनों नर और नारायण हैं? चौपाई उन्नीस देत लेत मन संख न धरई, बल अनुमान सदा हित करई विपति काल कर। सतगुण नेहा, श्रुति कह संत मित्र गुण एहा। भावार्थ, देने लेने में मन में शंका न रखे, अपने बल के अनुसार सदा हित ही करता रहे। विपत्ति के समय तो सदा सौगुना स्नेह करे। वेद कहते हैं कि संत श्रेष्ठ मित्र के गुण लक्षण ये हैं। चौपाई बीस अनुचित उचित काज कछु होई, समुझी करिय भल कह सब कोई सहसा। करी पाछे पछताही, कहीं वेद बुध ते बुध नाही। भावार्थ, किसी भी कार्य का परिणाम उचित होगा या अनुचित, ये जानकर कार्य करना चाहिए। उसी को सभी लोग भला कहते हैं, और जो बिना विचारे काम करते हैं वे बाद में पछताते हैं, उनको वेद और विद्वान कोई भी बुद्धिमान नहीं कहता। चौपाई इक्कीस सेवक सठ नृप कृपन कुनारी, कपटी मित्र सूल समचारी सखा सोच त्यागहु बल मोरे, सब विधि घटब काज मैं तोरे। भावार्थ, मूर्ख सेवक, कंजूस राजा, कुल्टा स्त्री और कपटी मित्र ये चारों शूल के समान पीड़ा देने वाले हैं। हे।
सखा, मेरे बल पर अब तुम चिंता छोड़ दो, मैं सब प्रकार से तुम्हारे काम आऊंगा, तुम्हारी सहायता करूंगा। चौपाई बाईस सुखी मीन जे नीर अगाधा, जिमी हरि सरन न एकऊ बाधा फूले कमल सोह सर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुन भे जैसा। भावार्थ, जो मछलियां अथाह जल में हैं, वे सुखी हैं, जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलने से तालाब कैसी शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्मा सगुण होने पर शोभित होता है। चौपाई तेईस मन क्रम बचन सो जतन विचारेहु, रामचंद्र कर काज संवारेहु भानु पीठी से यह उर आगी, स्वामी ही सर्वभाव छल त्यागी। भावार्थ, मन, वचन तथा कर्म से उसी का, सीता जी का पता लगाने का उपाय सोचना, श्री रामचंद्र जी का कार्य संपन्न सफल करना, सूर्य को पीठ से और अनि को हृदय से सामने से सेवन करना चाहिए, परंतु स्वामी की सेवा तो छल छोड़कर सर्वभाव से, मन, वचन, कर्म से करनी चाहिए। चौपाई चौबीस तजी माया से यह परलोका, मिठी सकल भव संभव सोका देह धरे कर यह फलू भाई, भजिया राम सब काम बिहाई। भावार्थ, माया, विषयों की ममता आसक्ति को छोड़कर परलोक का सेवन, भगवान के दिव्य धाम की प्राप्ति के लिए भगवत सेवा रूप साधन करना चाहिए, जिससे भव, जन्म मरण से उत्पन्न सारे शोक मिट जाएं। हे भाई, देह धारण करने का यही फल है कि सब कामों कामनाओं को छोड़कर श्री राम जी का भजन ही किया जाए। चौपाई पच्चीस सौ गुणज्ञ सोई बड़भागी, जो रघुबीर चरण अनुरागी आयसु मागी चरण सिरु नाई, चले हर्षि सुमिरत रघुराई। भावार्थ, सद्गुणों को पहचानने वाला, गुणवान तथा बड़भागी वही है जो श्री रघुनाथ जी के चरणों का प्रेमी है। आज्ञा मांगकर और चरणों में फिर सिर नवाकर श्री रघुनाथ जी का स्मरण करते हुए सब हर्षित होकर चले। चौपाई छब्बीस पापा जाकर नाम सुमिरही, अति अपार भवसागर तरही तासु दूत तुम तजी कदराई, राम हृदया धरी करहु उपाय। भावार्थ, पापी भी जिनका नाम स्मरण करके अत्यंत पार भवसागर से तर जाते हैं, तुम उनके दूत हो, अतः कायरता छोड़कर श्री राम जी को हृदय में धारण करके उपाय करो। चौपाई सत्ताईस अस विवेक जब देर विधाता, तब तजी दोष गुण ही मनु राता काल सुभाव करम बरियाई, भले प्रकृति बस चुकड़ भलाई।
भावार्थ, विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। चौपाई अट्ठाईस सौ सुधार हरिजन जिमी लेही, दिली दुख दोष बिमल जसु देही खल करही भल। पार सुसंगु मिटर न मलिन स्वभाव अभंगु। भावार्थ, भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुहक दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। चौपाई उनतीस लखी सुबेश जग बंच का जेऊ बेश प्रताप रही तेऊ उघर ही अंत न होड़ निबाहु, कालनेमी जिमी रावण राहु। भावार्थ, जो वेशधारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं, अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे कालनेमी, रावण और राहु का हाल हुआ। चौपाई तीस केहूँ कुबेशु साधु सन्मानु, जिमी जग जामवंत हनुमानु हानि कुसंग सुसंगति लाहू, लोकहूँ वेद विदित सब काहू। भावार्थ, बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जाम्बवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, ये बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। चौपाई इकतीस गगन चधड़ रज पवन प्रसगा, कीचाही मिलई नीच जल संगा साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरही राम देही गनी गारी। भावार्थ, पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। चौपाई बत्तीस धूम कुसंगति कारक होई, लिखिया पुराण मंजू मसी सोई सोई जल अनल अनल संघाता, होर जलद जग जीवन दाता। भावार्थ, कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है और वही धुआं जल, अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। चौपाई तैंतीस आकर चारी लाख चौरासी जाति जीव जल थल नभ बासी सिय राममय सब जग जानी, करूं प्रणाम जोड़ी जुग पानी। भावार्थ, चौरासी लाख योनियों में चार प्रकार के स्वेदन, अज, उद्भिज, जरायुज, जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं, उन सबसे भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराममय जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। चौपाई चौंतीस जग बहु नर सर सरी संभाई, जे निज बाड़ी बढ़ी जल पाई सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर विधु बाढ़ जोई। भावार्थ, हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर, दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता। चौपाई पैंतीस सब जानत प्रभु प्रभुता सोई, तदपि कहें बिन रहा न कोई तहाँ वेद अस कारण राखा, भजन प्रभाव भांति। बहुभाषा भावार्थ, यद्यपि प्रभु श्री रामचंद्र जी की प्रभुता को सब ऐसी अकथनीय ही जानते हैं, तथापि कहे बिना कोई नहीं रहा। इसमें वेद ने ऐसा कारण बताया है कि भजन का प्रभाव बहुत तरह से कहा गया है, अर्थात भगवान की महिमा का पूरा वर्णन तो कोई कर नहीं सकता, परंतु जिससे जितना बन पड़े उतना भगवान का गुणगान करना चाहिए, क्योंकि भगवान गुणगान रूपी भजन का प्रभाव बहुत ही अनोखा है, उसका नाना प्रकार से शास्त्रों में वर्णन है। थोड़ा सा भी भगवान का भजन मनुष्य को सहज ही भवसागर से तार देता है। चौपाई छत्तीस एक अनीर अरूप अनामा, अज सच्चिदानंद पर धामा व्यापक विश्वरूप भगवाना, तेही धरी देह चरित कृत। नाना भावार्थ, जो परमेश्वर एक है, जिनके कोई इच्छा नहीं है, जिनका कोई रूप और नाम नहीं है, जो अजन्मा सच्चिदानंद और परमधाम है और जो सब में व्यापक एवं विश्व रूप हैं, उन्हीं भगवान ने दिव्य शरीर धारण करके नाना प्रकार की लीला की है। चौपाई सैंतीस सो केवल भगतन हित लागी, परम कृपाल प्रणत अनुरागी। जेहि जन पर ममता अति छोहू, जेहि करुणा कर कीह न कोहू। भावार्थ, वह लीला केवल भक्तों के हित के लिए ही है, क्योंकि भगवान परम कृपालु हैं और शरणागत के बड़े प्रेमी हैं, जिनकी भक्तों पर बड़ी ममता और कृपा है, जिन्होंने एक बार जिस पर कृपा कर दी, उस पर फिर कभी क्रोध नहीं किया। चौपाई अड़तीस बहोर गरीब नेवाजू, सरल सबल साहिब रघुराजू बुध बरनही हरि जस अस जानी, करही पुनीत सुफल निज बानी। भावार्थ, वे प्रभु श्री रघुनाथ जी गई हुई वस्तु को फिर प्राप्त कराने वाले, गरीब नवाज, दीनबंधु, सरल स्वभाव, सर्वशक्तिमान और सबके स्वामी हैं। यही समझकर बुद्धिमान लोग उन श्री हरि का यश वर्णन करके अपनी वाणी को पवित्र और उत्तम फल, मोक्ष और दुर्लभ भगवत प्रेम देने वाली बनाते हैं। चौपाई उनतालीस तई बल मैं रघुपति गुण गाथा कहीं नाई राम पद माथा मुनिन्ह प्रथम हरि कीरति गाई तई मग चलत सुगम मोही। भाई भावार्थ, उसी बल से महिमा का यथार्थ वर्णन नहीं, परंतु महान फल देने वाला भजन समझकर भगवत कृपा के बल पर ही मैं श्री रामचंद्र जी के चरणों में सिर नवाकर श्री रघुनाथ जी के गुणों की कथा कहूँगा। इसी विचार से वाल्मीकि, व्यास आदि मुनियों ने पहले हरि की कीर्ति गाई है। भाई, उसी मार्ग पर चलना मेरे लिए सुगम होगा। चौपाई चालीस बंधु नाम राम रघुबर को, हेतु कृसानु भानु हिमकर को विधि हरि हरमय वेद प्राण सो अगुण अनुपम गुण निधान सो। भावार्थ, मैं श्री रघुनाथ जी के नाम राम की वंदना करता हूँ, जो कृशानु, अग्नि, भानु, सूर्य और हिमकर, चंद्रमा का हेतु अर्थात र, आ और म रूप से बीज है। वह राम नाम ब्रह्मा, विष्णु और शिवरूप है। वह वेदों का प्राण है, निर्गुण, उपमारहित और गुणों का भंडार है। चौपाई इकतालीस महामंत्र जोड़ जपत महेसु, काशी मुकुति हेतु उपदेसु महिमा जासु जान गराव। प्रथम पूजित नाम प्रभाव। भावार्थ, जो महामंत्र है जिसे महेश्वर श्री शिव जी जपते हैं और उनके द्वारा जिसका उपदेश काशी में मुक्ति का कारण है तथा जिसकी महिमा को गणेश जी जानते हैं, जो इस राम नाम के प्रभाव से ही सबसे पहले पूजे जाते हैं। चौपाई बयालीस समुझत सरिस नाम अरु नामी, प्रीति परस्पर प्रभु अनुगामी नाम रूप दोई ईस उपाधि, अकथ अनादि सुसामुझी साधी। भावार्थ, समझने में नाम और नामी दोनों एक से हैं, किंतु दोनों में परस्पर स्वामी और सेवक के समान प्रीति है, अर्थात नाम और नामी में पूर्ण एकता होने पर भी जैसे स्वामी के पीछे सेवक चलता है, उसी प्रकार नाम के पीछे नामी चलते हैं। प्रभु श्री राम जी अपने राम नाम का अनुगमन करते हैं, नाम लेते ही वहां आ जाते हैं। नाम और रूप दोनों ईश्वर की उपाधि हैं। ये भगवान के नाम और रूप दोनों अनिर्वचनीय हैं, अनादि हैं और सुंदर, शुद्ध भक्तियुक्त बुद्धि से ही इनका दिव्य अविनाशी स्वरूप जानने में आता है। चौपाई तैतालीस भाया को भाया अंख आलस हूँ, नाम जपत मंगल दिसी दिसहूँ सुमिरी सो नाम राम गुण गाथा, करूँ नाय रघुनाथ ही माथा। भावार्थ, अच्छे भाव प्रेम से बुरे भाव, बैर से, क्रोध से या आलस्य से, किसी तरह से भी नाम जपने से दसों दिशाओं में कल्याण होता है। उसी परम कल्याणकारी राम नाम का स्मरण करके और श्री रघुनाथ जी को मस्तक नवाकर मैं राम जी के गुणों का वर्णन करता हूँ। चौपाई चौवालीस मोर सुधारही सो सब भांति, जासु कृपा नहीं कृपा अघाती राम सुस्वामी कुसेवकु मोसो, निज दिसी देखी दयानिधि पोसो। भावार्थ, वे श्री राम जी मेरी बिगड़ी सब तरह से सुधार लेंगे, जिनकी कृपा कृपा करने से नहीं अघाती। राम से उत्तम स्वामी और मुझ सरीखा बुरा सेवक, इतने पर भी उन दयानिधि ने अपनी ओर देखकर मेरा पालन किया है। चौपाई पैंतालीस लोकहूँ वेद सुसाहिब रीति, बिने सुनत पहचानत प्रीति गनी गरीब ग्राम नर नागर, पंडित मूल मलिन उजागर। भावार्थ, लोक और वेद में भी अच्छे स्वामी की यही रीति प्रसिद्ध है कि वो विनय सुनते ही प्रेम को पहचान लेता है। अमीर गरीब, गंवार, नगर निवासी, पंडित, मूर्ख, बदनाम यशस्वी। चौपाई छियालीस सुत बिशरक तव पद रति हो, मोह बड़मूर कहे किनको मनी बिनु फनी जिमी जल बिनु मीना, मम जीवन तिमी तुम ही अधीना। भावार्थ, आपके चरणों में मेरी वैसी ही प्रीति हो जैसी पुत्र के लिए पिता की होती है। चाहे मुझे कोई बड़ा भारी मूर्ख ही क्यों न कहे, जैसे मणि के बिना सांप और जल के बिना मछली नहीं रह सकती, वैसे ही मेरा जीवन आपके अधीन रहे, आपके बिना न रह सके। चौपाई सैंतालीस कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतर ही पारा। भावार्थ, इस कलयुग में भगवान का नाम ही आधार है। केवल नाम सुनने से, जपने से मानव भाव सागर से उतर जाता है। नाम जप में किसी विधि विधान, देश, काल, अवस्था की कोई बाधा नहीं है। किसी प्रकार से, कैसी भी अवस्था में, किसी भी परिस्थिति में, कहीं भी, कैसे भी नाम जप किया जा सकता है। इस नाम जप से हर युग में भक्तों का भला हुआ। चौपाई अड़तालीस जिन हरिभगति हृदया नहीं आनी, जीवत सब समान। तेही प्राणी जो नहीं कर राम गुण गाना, जी सो दादुर जी समाना। भावार्थ, जिन्होंने भगवान की भक्ति को अपने हृदय में स्थान नहीं दिया, वे प्राणी जीते हुए ही मुर्दे के समान हैं। जो जीव श्री रामचंद्र जी के गुणों का गान नहीं करती, वो मेढक की जीभ के समान है। चौपाई उनचास रामकथा सुंदर करतारी, संशय बेहग उड़ावनहारी रामकथा कली बिटप कुठारी, सादर सुनु गिरिराज कुमारी। भावार्थ, भगवान शिव पार्वती जी को कहते हैं श्री रामचंद्र जी की कथा हाथ की सुंदर ताली है, जो संदेह रूपी पक्षियों को उड़ा देती है। फिर रामकथा कलियुग रूपी वृक्ष को काटने के लिए कुल्हाड़ी है। गिरिराज कुमारी, तुम इसे आदरपूर्वक सुनो।
चौपाई पचास अय अकोबिद अंध अभागी, काय विषय मुकुर मन लागी लंपट कपटी कुटिल बिसेषी, सपने हो संत सभा नहीं देखी। भावार्थ, जो अज्ञानी, मूर्ख, अंधे और भाग्यहीन हैं और जिनके मन रूपी दर्पण पर विषय रूपी काई जमी हुई है, जो व्यभिचारी, छली और बड़े कुटिल हैं और जिन्होंने कभी स्वप्न में भी संत समाज के दर्शन नहीं किए। चौपाई इक्यावन होड़ न विषय बिराग भवन बसत भा चौथपन हृदया बहुत दुख लाग जन्म गयऊ हरिभगति बिनु। भावार्थ, घर में रहते बुढ़ापा आ गया, परंतु विषयों से वैराग्य नहीं होता। इस बात को सोचकर उनके मन में बड़ा दुख हुआ कि श्रीहरि की भक्ति बिना जन्म ही चला गया। चौपाई बावन बिनु सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। भावार्थ, सत्संग के बिना विवेक नहीं होता और भगवान की कृपा के बिना सच्चे संत नहीं मिलते। तोते की तरह रट रट कर बोलने वाले तो बहुत मिलते हैं, परंतु उस सत तत्व का अनुभव करने वाले महापुरुष विरले ही मिलते हैं। आत्मज्ञान को पाने के लिए राम कृपा, सत्संग और सद्गुरु की कृपा आवश्यक है। ये तीनों मिल जाएं तो हो गया बेड़ा पार। चौपाई तिरपन आनंद सिंधु सुखरासी सीकर ते त्रैलोक सुपासी सो सुखधाम राम असनामा, अखिल लोकदायक विश्रामा। भावार्थ, ये जो आनंद के समुद्र और सुख की राशि हैं, जिस आनंद सिंधु के एक कण से तीनों लोक सुखी होते हैं, उन आपके सबसे बड़े पुत्र का नाम राम है, जो सुख का भवन और संपूर्ण लोकों को शांति देने वाला है। चौपाई चौवन आनंद सिंधु सुख राशि सीकर ते त्रैलोक सुपासी सो सुखधाम राम असनामा, अखिल लोकदायक विश्रामा। भावार्थ, ये जो आनंद के समुद्र और सुख की राशि हैं, जिस आनंद सिंधु के एक कण से तीनों लोक सुखी होते हैं, उन आपके सबसे बड़े पुत्र का नाम राम है, जो सुख का भवन और संपूर्ण लोकों को शांति देने वाला है। चौपाई पचपन अरुण नयन उर बाहु बिसाला, नीर जल स्तनु श्याम तमला कटी पट पीत कसे बर भाथा, रुचिर चाप सायक दुहू हाथा। भावार्थ, भगवान के लाल नेत्र हैं, चौड़ी छाती और विशाल भुजाएं हैं, नील कमल और ताल के वृक्ष की तरह श्याम शरीर है, कमर में पीताम्बर पहने और सुंदर तरकस कसे हुए हैं, दोनों हाथों में क्रमशः सुंदर धनुष और बाण हैं। चौपाई छप्पन श्याम गात कल कंज बिलोचन, जो मारीच सुभुज मधुमोचन। कौसल्या सुत सो सुख खानी, नामू रामू धनु सायक पानी। भावार्थ, जिनका श्याम शरीर और सुंदर कमल जैसे नेत्र हैं, जो मारीच और सुबाहु के मद को चूर करने वाले और सुख की खान हैं और जो हाथ में धनुष बाण लिए हुए हैं, वे कौशल्या जी के पुत्र हैं, इनका नाम राम है। चौपाई सत्तावन गौर किशोर बेशु बर काछे कर सर चाप। राम के पाछे लक्ष्मनु नामू राम लघु भ्राता, सुनु सखी तासु सुमित्रा माता। भावार्थ, जिनका रंग गोरा और किशोर अवस्था है और जो सुंदर वेश बनाए और हाथ में धनुष बाण लिए श्री राम जी के पीछे पीछे चल रहे हैं, वे इनके छोटे भाई हैं, उनका नाम लक्ष्मण है। हे सखी सुनो, उनकी माता सुमित्रा है। चौपाई अट्ठावन चाप चरण लखनऊ उर्लाएं, समय सप्रेम परम सचु पाएं, पुनि पुनि प्रभु कह सोवहु ताता, पौड़े धरी उर पद जल जाता। भावार्थ, श्री राम जी के चरणों को हृदय से लगाकर भय और प्रेम सहित परम सुख का अनुभव करते हुए लक्ष्मण जी उनको दबा रहे हैं। प्रभु श्री रामचंद्र जी ने बार बार कहा, हे तात, अब सो जाओ। तब वे उन चरण कमलों को हृदय में धरकर लेटे रहे। चौपाई उनसठ देखी सिय शोभा सुख पावा, हृदया सराहता बचनु न आवा। जनु बिरंची सब निज निपुनाई, बिरची बिस्व कह प्रगति देखाई। भावार्थ, सीता जी की शोभा देखकर श्री राम जी ने बड़ा सुख पाया। हृदय में वे उसकी सराहना करते हैं, किंतु मुख से वचन नहीं निकलते। वो शोभा ऐसी अनुपम है मानो ब्रह्मा ने अपनी सारी निपुणता को मूर्तिमान कर संसार को प्रकट करके दिखा दिया हो। चौपाई साठ सुंदरता कहून सुंदर कर, छबिगृह दीप सिखा जनु बरई सब उपमा कभी रहे जुठारी, केही पत्रोन विदेह कुमारी। भावार्थ, वह सीताजी की शोभा सुंदरता को भी सुंदर करने वाली है। वह ऐसी मालूम होती है मानो सुंदरता रूपी घर में दीपक की लौ जल रही हो। अब तक सुंदरता रूपी भवन में अंधेरा था, वह भवन मानो सीताजी की सुंदरता रूपी दीपशिखा को पाकर जगमगा उठा है, पहले से भी अधिक सुंदर हो गया है। सारी उपमाओं को तो कवियों ने जूठा कर रखा है, मैं जनक नंदिनी श्री सीताजी की किससे उपमा दूं। चौपाई इकसठ शिव द्रोही मम भगत कहावा, सोन सपनेहु मोही न पावा। संकर विमुख भगति चाह मोरी, सोनार की मूढ़मती थोरी। भावार्थ, जो शिव से द्रोह रखता है और मेरा भक्त कहलाता है, वो मनुष्य स्वप्न में भी मुझे नहीं पाता। शंकर जी से विमुख होकर विरोध करके जो मेरी भक्ति चाहता है, वह नरकगामी, मूर्ख और अल्पबुद्धि है। चौपाई बासठ रामेश्वर दर्शनु करहि, तनु तजी मम लोक सिधरिहि। ते जो गंगाजलु आनी चढ़ाही, सो साजूज्य मुक्ति नर पाढ़ी। भावार्थ, जो मनुष्य मेरे स्थापित किए हुए इन रामेश्वर जी का दर्शन करेंगे, वे शरीर छोड़कर मेरे लोक को जाएंगे और जो गंगाजल लाकर इन पर चढ़ावेगा वो मनुष्य सायुज्य मुक्ति पावेगा, अर्थात मेरे साथ एक हो जाएगा। चौपाई तिरसठ होड़ अकौम जो छल तजी सेही, भगति मोरी तेही संकर देही मम कृत सेतु जो दर्शनु करिही, सो बिनु श्रम भवासागर तरिही। भावार्थ, जो छल छोड़कर और निष्काम होकर श्री रामेश्वर जी की सेवा करेंगे उन्हें शंकर जी मेरी भक्ति देंगे और जो मेरे बनाए सेतु का दर्शन करेगा वो बिना ही परिश्रम संसार रूपी समुद्र से तर जाएगा। चौपाई चौसठ गुरु पद रज मृदु मंजुल अंजन, नयन अमा हग दोष विभंजन तेही करी बिमल विवेक बिलोचन, बरनू रामचरित भवमोचन। भावार्थ, श्री गुरु महाराज के चरणों की रज कोमल और सुंदर नयनामृत अंजन है, जो नेत्रों के दोषों का नाश करने वाला है। उस अंजन से विवेक रूपी नेत्रों को निर्मल करके मैं संसार रूपी बंधन से छुड़ाने वाले श्री रामचरित्र का वर्णन करता हूँ। चौपाई पैंसठ बंधु प्रथम महीसुर चरना, मोह जनित संशय सब हरना सुजन समाज सकल गुण खानी, करूं प्रणाम सप्रेम सुबानी। भावार्थ, पहले पृथ्वी के देवता ब्राह्मणों के चरणों की वंदना करता हूँ, जो अज्ञान से उत्पन्न सब संदेहों को हरने वाले हैं। फिर सब गुणों की खान संत समाज को प्रेम सहित सुंदर वाणी से प्रणाम करता हूँ।